Hello everyone, welcome to the channel eoffice vlog. आज की वीडियो में हम देखेंगे कि अगर हमें हाई सिक्योरिटी Registration Plate जो हम Vehicles के लिए बनवाते हैं, अगर उसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करना है तो वो हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको सिर्फ color sticker बनवाना है, आपके व्हीकल पर पहले से ही हाई सिक्योरिटी प्लेट लगी हुई है, तो आप सीधे स्टिकर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए हम कैसे अप्लाई करते हैं, इस पर मैं एक वीडियो पहले अपलोड कर चुका हूं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर हमने नई हाई सिक्योरिटी Registration Plate के लिए अप्लाई करना है, नए व्हीकल के लिए, या फिर आपके पुराने व्हीकल की नंबर प्लेट टूट चुकी है तो फिर नई प्लेट के लिए अप्लाई करना है, तो उसके साथ ही स्टिकर के लिए भी अप्लाई हो जाता है, तो वो हम कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आप जिस भी स्टेट के निवासी हैं उस स्टेट की वेबसाइट ओपन करनी है आपको। जैसे ये हरियाणा स्टेट की वेबसाइट है, high security registration plate H R. H R का मतलब है हरियाणा और HSRP का मतलब है हाई सिक्योरिटी Registration Plate. इसी तरीके से आप जिस भी स्टेट के रहने वाले हैं तो अपने स्टेट की वेबसाइट ओपन कर लें। उसके बाद ये दो ऑप्शन ओपन होंगे आपके सामने, एक registration plate with colour sticker का और एक अकेले color sticker का। तो जिसके लिए भी आप अप्लाई करना चाहते हैं उस पर क्लिक करें। सबसे पहले आपको व्हीकल की डिटेल्स एंटर करनी है। यहाँ पर ये तीन चीज़ें फिल करनी पड़ेंगी आपको, आपके व्हीकल का नंबर, चेसी नंबर और इंजन नंबर। ये तीनों चीज़ें आपको आपके व्हीकल की आरसी पे मिल जाएंगी। एक एक करके तीनों को एंटर कर दें। अपने व्हीकल का रजिस्ट्रेशन नंबर, चेसी नंबर और इंजन नंबर एंटर करने के बाद कैप्चा एंटर करें। उसके बाद क्लिक हियर पर क्लिक करें। व्हीकल की डिटेल्स जो आपने डिटेल प्रोवाइड करवाई है उनसे अपने आप उठा लेगा ये। उसके बाद आपको अपनी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन एंटर करनी है। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में ओनर का नाम, email ID, mobile number, address, ये सारी चीज़ें एंटर करें। अपनी सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करें। इसके बाद ये दो ऑप्शन ओपन होंगे आपके सामने। इनमें से पहला ऑप्शन है कि अगर आप नंबर प्लेट को अपने घर पर ही फिट करवाना चाहते हैं तो आप होम फिटमेंट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ये अभी सभी डिस्ट्रिक्ट्स में लागू नहीं हुआ है। अगर आप इसमें चेक करना चाहते हैं कि कहाँ-कहाँ ये लागू है तो आप अपने पिन कोड को सर्च कर सकते हैं। जैसे नीचे लिखा हुआ आ रहा है, started home delivery service in Haryana, new locations added for home delivery. आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता भी दूं, जब आप चेक फॉर होम डिलीवरी पे क्लिक करके हरियाणा पे क्लिक करेंगे तो ये एक पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगी। इस पीडीएफ फाइल में जो जो पिन कोड दिए गए हैं इन सभी पिन कोड पर होम डिलीवरी की फैसिलिटी अवेलेबल है, तो ये आप चेक कर सकते हैं। ये 36 पिन कोड्स हैं अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स में। इसके अलावा आप अपने ऑर्डर को ट्रैक भी कर सकते हैं, कैंसिल भी कर सकते हैं, और अगर कोई कंप्लेंट हो आपकी तो आप यहाँ से कंप्लेंट भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। कंप्लेंट्स पे क्लिक करके ये ऑप्शन आ जाएंगे आपके सामने। इसमें जो ये रीजंस दे रखे हैं इनसे रिलेटेड ही आप कंप्लेंट कर सकते हैं।
अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में होम फिटमेंट लागू नहीं हुई है तो आप डीलर अपॉइंटमेंट पे क्लिक करें। डीलर अपॉइंटमेंट पे क्लिक करने के बाद आपको अपने डीलर को सिलेक्ट करना है। उसके लिए सबसे पहले आप अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करें। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद गो पे क्लिक करें। अब जैसे रोहतक डिस्ट्रिक्ट में तीन फिटमेंट लोकेशन हैं, इनमें से जो भी आपके नज़दीक है आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। इनमें से किसी भी लोकेशन के सामने जो ये एरो का सिंबल है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो उसका पूरा एड्रेस ओपन हो जाएगा। जो भी आपके नज़दीक हो उस पर क्लिक करके आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। डीलर को सिलेक्ट करने के लिए कंफर्म डीलर पे क्लिक करें। इसके बाद आपको अपॉइंटमेंट डेट और टाइम सिलेक्ट करना है। यहाँ पर इसने लिख रखा है काइंडली सिलेक्ट विद इन फिफ्टीन डेज़, तो पंद्रह दिन के अंदर अंदर का टाइम सिलेक्ट करें। कोशिश करें कि 10 से 15 दिन के टाइम स्लॉट को आप सिलेक्ट करें, क्योंकि इतना टाइम लग जाता है नंबर प्लेट और color sticker आने में। तो जैसे मैं आज 18 तारीख को अप्लाई कर रहा हूँ, तो मैं नेक्स्ट वीक में कोई भी डेट सिलेक्ट कर लेता हूँ। डेट सिलेक्ट करने के बाद आपको टाइम स्लॉट सिलेक्ट करना है। डेट और टाइम स्लॉट सिलेक्ट करने के बाद कंफर्म एंड प्रोसीड पे क्लिक करें। इसके बाद ये आपको बुकिंग समरी शो करेगा। इसको कंफर्म एंड प्रोसीड पे क्लिक करें। यहाँ पर अब आपको अपनी डिटेल्स वेरीफाई करके और पेमेंट करनी है। अगर आपका मोबाइल नंबर सेम है तो यहाँ पर सेम एज प्रीवियस मोबाइल पे टिक करें, अदरवाइज मोबाइल नंबर नया एंटर करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप फीस चार्जेस देख सकते हैं। इसमें H S R P cost, fitment charges और जी एस टी है। अगर आप टू व्हीलर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो लगभग ढाई सौ रुपये के आसपास खर्चा है इसका। इसको आप ऑनलाइन पे कर सकते हैं। इसके लिए I agree पे क्लिक करके पे ऑनलाइन पे क्लिक करें। ये पेमेंट मोड है इसके, इसमें से आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं, यूपीआई, नेट बैंकिंग या फिर कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं आप। तो जो भी आपको कन्वीनियंट लगे उसको सिलेक्ट करके और पे पे क्लिक करें। यहाँ पर आपको आपकी यूपीआई आईडी एंटर करनी है। अगर आप क्यूआर कोड से पेमेंट करना चाहते हैं तो शो क्यूआर कोड पे क्लिक करके क्यूआर कोड से भी पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करें। अभी आपको क्यूआर कोड शो करेगा। इस क्यूआर कोड को यूज़ करके आप किसी भी यूपीआई पेमेंट ऐप से पेमेंट कर सकते हैं, चाहे वो फ़ोनपे हो, पेटीएम हो या गूगल पे हो। जब आप इस कोड को स्कैन करके अपने फ़ोन से पेमेंट कर देंगे तो आपके फ़ोन से पेमेंट हो जाएगी और अपने आप ये नेक्स्ट स्टेप पे चला जाएगा। यहाँ पर आपकी पेमेंट हो चुकी है और ये अपॉइंटमेंट आ चुकी है। इसको आप प्रिंट करना चाहें तो प्रिंट पे क्लिक करके इसका प्रिंट आउट लेकर रख लें। ये पीडीएफ फाइल में डाउनलोड हो जाएगा। इसका आप प्रिंट आउट लेना चाहें तो प्रिंट आउट ले लें, ताकि जब आप फिटमेंट के लिए जाएंगे एजेंट के पास तो उस टाइम पे ये काम आएगी।
तो ये प्रोसेस था हाई सिक्योरिटी Registration Plate के लिए अप्लाई करने का। जिस डेट की आपकी अपॉइंटमेंट है उस डेट को जाके आप अपनी नंबर प्लेट लगवा सकते हैं अपने व्हीकल पर। इसके अलावा अगर आप और कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके बताएं या फिर ईमेल करें eoffice vlog at the rate Gmail dot com पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।